दोस्तों ये है Mahindra Kuv100 और इस गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जो इस गाड़ी का क्लच का पैडल है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ रहा है तब जा कर के क्लच का पैडल प्रेस हो रहा है। देख सकते हैं क्लच का पैडल मैं दबा रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा ताकत लगाना पड़ रही है मुझे क्लच के पैडल को दबाने के लिए, जबकि ये इजीली आराम से प्रेस हो जाता है। हल्का सा फोर्स लगाने के बाद ये प्रेस हो जाता है। और इसमें क्या हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ताकत लगाना पड़ रही है मुझे। और इसके गियरों में भी थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही है। गाड़ी में जब चला रहे हैं तो गियर भी थोड़े प्रॉब्लम कर रहे हैं इसके। और गाड़ी में जो पिकअप होना चाहिए वो गाड़ी का पिकअप नहीं है हमारी गाड़ी में। तो आखिर ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, हमारी गाड़ी का पैडल हार्ड क्यों हो गया है, वही जानकारी दूंगा मैं इस video में। तो video के लास्ट तक बने रहें। तो इसके लिए मुझे सबसे पहले क्या करना होगा, इसके गियर बॉक्स को बाहर निकालना होगा। तो देख सकते हैं ये हमारा गियर बॉक्स है, ये लगा हुआ है। और गियर बॉक्स की जो ऊपर की फिटिंग है वो काफ़ी फिटिंग मैंने खोल ली है और जो नीचे की फिटिंग है वो भी रह गई है। इसकी माउंटिंग वगैरह देख सकते हैं मैंने खोल ली है इसकी। तो फटाफट जो नीचे की फिटिंग भी रह गई वो सारी फिटिंग खोल करके मैं इसकी क्लच को बाहर निकालता हूँ। क्लच प्लेट को खोल करके हमने बाहर निकाल लिया है, आप देख सकते हैं ये है इसकी क्लच प्लेट। और क्लच प्लेट काफ़ी ज़्यादा घिसी हुई है इसकी, देख सकते हैं आप जो लाइनिंग है ऊपर की वो काफ़ी ज़्यादा घिस चुकी है। रिपीट के काफ़ी ऊपर तक ये लेदर रहती है। अभी क्या हुआ है कि रिपीट के काफ़ी नीचे ये लेदर पहुंच चुकी है, घिस चुकी है काफ़ी। दोनों से सेम कंडीशन है दोनों तरफ से। इसी की वजह से हमारी गाड़ी में पिकअप की और गियर शिफ्टिंग की प्रॉब्लम आ रही थी। और जो हमारा क्लच का पैडल हार्ड हो रहा था वो इस प्रेशर प्लेट की वजह से हार्ड हो रहा था। ये हमारी प्रेशर प्लेट है, जब हम क्लच का यूज़ करते हैं तो ये दबती है, हमारे ये फिंगर हैं ये दबते हैं, इसमें जो बैरिंग लगा रहता है वो इसको दबाता है। और ये ख़राब क्यों होती है, क्योंकि क्लच को दबाकर रखते हैं हम। क्लच का यूज़ करने के बाद से क्लच को बिल्कुल छोड़ते नहीं हैं और दबाकर रखते हैं, जिससे क्या होता है क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट हीट हो जाती है, जिससे हमारा पैडल हार्ड हो जाता है। और ये हमारा क्लच का बैरिंग है, आप देख सकते हैं क्लच का बैरिंग में कोई लीकेज भी नहीं है और ये जाम भी नहीं है, बिल्कुल फ्री है और आप आवाज़ भी नहीं कर रहा है। तो इसलिए हम इसको चेंज नहीं करेंगे, हम क्लच सेट को चेंज करेंगे। ये नया क्लच सेट है हमारा और ये क्लच प्लेट है हमारी, आप देख सकते हैं। और नई क्लच प्लेट में पुरानी में काफ़ी डिफरेंट है, वो अभी चेक करेंगे हम। और ये प्रेशर प्लेट है हमारी, इसी की वजह से गाड़ी में क्लच का पैडल हमारा हार्ड हो रहा था। तो क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट को दोनों को हम चेंज कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं ये जेन्युइन एकदम Mahindra का है ये। और नई में पुरानी में क्या डिफरेंट है वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। ये हमारा पुराना क्लच सेट है और ये क्लच प्लेट देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा घिसी हुई है। इसमें जो लाइनिंग है वो काफ़ी घिस गई है, आप देखेंगे।
बिल्कुल जो निशान होते हैं वो काफ़ी मिट चुके हैं इसके। और जो नई क्लच प्लेट है उसमें देखेंगे तो उसमें काफ़ी ज़्यादा ये लाइनिंग है, तो ये घिस चुकी है। इसी की वजह से ये गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही थी कि गाड़ी हमारी एवरेज और पिकअप नहीं ले रही थी, और जो गियर शिफ्टिंग की प्रॉब्लम आ रही थी वो भी इसी की वजह से आ रही थी। तो इसीलिए हम क्लच सेट को चेंज कर रहे हैं इसको। तो चलिए हम फटाफट इसको फिट करते हैं,
गाड़ी को करते हैं अब हम स्टार्ट और गाड़ी के चेक करते हैं क्लच का पैडल पहले से क्या कंडीशन है क्लच के पैडल की। तो आप देख सकते हैं गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। अब हम चेक करते हैं इसके क्लच के पैडल को।
तो आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ हो गया है क्लच का पैडल। काफ़ी ज़्यादा हार्ड था पहले तो, जब भी हम गाड़ी को चलाते थे थोड़ा चलाने के बाद से ही हमारा पैर दर्द करने लगता था क्लच का यूज़ करते करते। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ हो गया है हमारा क्लच, जैसा होना चाहिए क्लच का पैडल उस तरीके से हमारा क्लच का पैडल अब हो चुका है। और गाड़ी के क्लच के लगाने के बाद से पिकअप में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आया है, एकदम पिकअप अच्छा हो गया है हमारी गाड़ी का। और गियर भी सारे सही पड़ रहे हैं, गियरों में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, गाड़ी एकदम ओके हो चुकी है हमारी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।